नमस्कार, कक्षा छः सात गणित कार्यपुस्तिका के कार्यपत्रक नंबर तैंतीस से लेकर आकलन टू तक के कार्यपत्रक को हम आज हल करने वाले हैं इस वीडियो में। तो बिल्कुल आप पेशेंस बना के वीडियो को अंत तक देखें और किस तरह से आपको इस कार्यपुस्तिका के माध्यम से क्या-क्या सीखने को मिलेगा इसके बारे में हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं। दो व तीन अंक की संख्याओं को दो व तीन अंक की संख्याओं से जोड़ पाना यानी हासिल और बिना हासिल वाली जोड़ हम इसमें सीखने वाले हैं। सबसे पहले एक बस ने अपनी यात्रा ए से प्रारंभ की और विभिन्न स्थानों से होते हुए एफ तक पहुंची। इस यात्रा को नीचे दर्शाया गया है, यानी इस तरह से ये यात्रा है जो यहाँ पर दर्शाई हुई है, आपको दिख रही है ए से लेकर के एफ तक की, और उससे संबंधित कुछ सवाल आपसे नीचे पूछे गए हैं, उनको आपको हल करना था। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहला सवाल पूछा है ए से डी तक जाने में बस ने कुल कितनी दूरी तय की, यानी ए से डी तक तो ए से बी तक वाली दूरी, बी से सी तक वाली दूरी और सी से डी तक, ये तीनों दूरियां हैं जो काउंट होगी। यानी A B plus B C plus C D बराबर ए डी की दूरी, यानी 370 प्लस 410 प्लस 210 कुल हो गए 990 किलोमीटर। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा भाई आपके 990 किलोमीटर उत्तर आ जाएगा। तो इसको आप इस तरह से जोड़ करनी है। अगला पूछा है ए से एफ तक जाने में बस ने कुल कितनी दूरी तय की, यानी ए से एफ का मतलब है पूरी दूरी बतानी है, यानी एक दो तीन चार और पांचों दूरियों को जोड़ना है। तो यहाँ पर सभी को जोड़ दिया, 370 प्लस 410 प्लस 210 प्लस 540 प्लस 830, टोटल हो गए 2360 किलोमीटर। कितना आ जाएगा भाई ख का उत्तर 2360 किलोमीटर की कुल दूरी तय की। तो इस तरह से आपको जोड़ करके इनके आंसर देने हैं। अगला सवाल है एक डिब्बे में पाँच सौ छिहत्तर कीले और दूसरे डिब्बे में 280 कीले हैं, यानी जोड़ का सवाल है। तो बताइए दोनों डिब्बों में कुल कितनी कीले हैं। कुल जैसे ही आ जाए तो आपको समझ लेना कि इसकी जोड़ करनी है। तो यहाँ पर मैंने लिख दिया फर्स्ट डिब्बा पाँच सौ छिहत्तर, सेकंड डिब्बा 280, दोनों को जोड़ दिया हो गए 856। कितने हो गए भाई 856 कुल कीले होगी। तो इस तरह से आपका आंसर सही हो जाएगा। तीसरा सवाल है सही उत्तर का मिलान करना है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं तेईस और चौवन को जोड़ करके या मिलान किया हुआ है किससे भाई 77 से। तो ऐसे ही अपन इस सवाल को आगे हल करेंगे। पैंतीस प्लस इक्कीस दोनों को जोड़ दिया, छप्पन से मिला दो, पैंतीस और इक्कीस छप्पन होते हैं, बासठ और बीस बयासी होते हैं, इससे मिल जाएगा। साठ और सत्रह सतहत्तर होते हैं, इससे मिल जाएगा। और तिरसठ और पच्चीस अट्ठासी होते हैं, इससे मिल जाएगा। इसी तरह से इधर वालों को भी मिलाना है। देखिए पचपन और बत्तीस कितने होते हैं भाई सत्यासी होते हैं, तो इसको आप सत्यासी से मिला दो। पैंतालीस और बत्तीस सतहत्तर होते हैं, तो इसको आप सतहत्तर से मिला दो। पचास और बत्तीस बयासी होते हैं, आपको इसको बयासी से मिलाना है। चौबीस और बत्तीस छप्पन होते हैं, आपको इसको छप्पन से मिलाना है। और चौंतीस और चौवन अट्ठासी होते हैं, आपको इसको अट्ठासी से मिलाना है। इस तरह से आप सही आंसर जोड़ के माध्यम से मिलान करके देना है। अगला है हल कीजिए, यानी ये भी जोड़े ही है।
तीन सौ पच्चीस प्लस एक सौ पचास प्लस ज़ीरो सभी को जोड़ देंगे, हो जाएगा चार सौ पिचहत्तर। एक सौ पचास प्लस पचास प्लस तीन सौ सबको जोड़ देंगे, हो जाएँगे पाँच सौ। सौ प्लस दो सौ प्लस तीन सौ टोटल जोड़ दिया, हो गए छः सौ। एक सौ पच्चीस प्लस एक सौ पचहत्तर प्लस पैंसठ सबको जोड़ दिया, हो गए तीन सौ पैंसठ। तीन सौ पैंसठ क्या है भाई, एक वर्ष में दिनों की संख्या भी होती है। तो बिल्कुल इस तरह से आपका कार्यपत्रक नंबर जो तैतीस है वह हासिल वाली जोड़ और बिना हासिल वाली जोड़ है, उससे संबंधित सवाल था। चलिए आगे बढ़ते हैं कार्यपत्रक चौंतीस की ओर। कार्यपत्रक चौंतीस के अंदर दो व तीन अंक की संख्याओं में से दो और तीन अंक की संख्याओं को घटा पाना, उधार लेकर और बिना उधार लिए, यानी यहाँ पर अपन घटाव करना सीखेंगे, हासिल वाली बाकी और बिना हासिल वाली बाकी। ठीक है, तो चलिए पहला है हल करिए और बताइए कि टीम क और टीम ख में किसके अंक ज़्यादा है और कितने ज़्यादा है, यानी किस टीम ने अंक ज़्यादा बनाए और कितने ज़्यादा बनाए। तो ज़्यादा में से कम वाली का घटा देंगे तो अपना जो कितने ज़्यादा है यानी अंतर है वो आ जाएगा। तो यहाँ आप देखिए टीम क के हैं 140, टीम ख के एक है, तो आपको पता है किसके ज़्यादा भाई, टीम ख के ज़्यादा है, तो यहाँ आप टीम ख लिख देंगे। कितने ज़्यादा है तो एक में से 140 घटा दीजिए, 24 आ जाएगा। ऐसे ही एक सौ छप्पन, एक सौ छब्बीस, तो सबसे ज़्यादा किसके भाई दोनों में से क के हैं तो क लिख दिया, और एक सौ छप्पन में से एक सौ छब्बीस घटा दो तो तीस आ जाएगा। ऐसे ही एक सौ चौरासी, एक सौ तिरानवे, आपको पता है एक सौ तिरानवे ज़्यादा है तो यहाँ ख के ज़्यादा हो गई, कितने ज़्यादा है तो एक सौ तिरानवे में से एक सौ चौरासी घटा देंगे, पीछे नौ रहेंगे। ऐसे ही दो सौ निन्यानवे, एक सौ अट्ठासी किसके ज़्यादा है भाई, क के ज़्यादा है तो क लिख दिया, और दो सौ निन्यानवे में से एक सौ अट्ठासी घटा दो, पीछे एक सौ ग्यारह रहेंगे। तो इस तरह से आपके कितने ज़्यादा है और किसके ज़्यादा है आप आराम से कर सकते हैं। दूसरा है हल कीजिए, यानी यहाँ पर भी बाकी ही निकालनी है। एक सौ साठ में से एक सौ तीस घटाओ, पीछे यहाँ तीस आ जाएँगे। एक सौ चौहत्तर में से कितने घटाएँ कि चौवन आए, तो आप यहाँ एक सौ चौहत्तर में से चौवन घटा करके भी देख सकते हैं कि कितने उस कोष्टक में आएँगे। चार में से चार जाएगा जीरो, सात में से पाँच गया दो, जीरो, सॉरी दो और एक का एक, यानी एक सौ बीस है यहाँ पर आपको कोष्टक में भर देना है। अगला दो सौ अड़तालीस में से कितने घटाएँ कि एक सौ चौवालीस रहे, तो आप इसको भी ऐसे ही कर सकते हैं। दो सौ अड़तालीस इधर वाला एक सौ चौवालीस घटा लो तो कोष्टक वाला आ जाएगा। चलिए आठ में से चार गए पीछे रहे चार, चार में से चार गए जीरो, दो में से एक गए एक, एक सौ चार, तो यहाँ आपको एक सौ चार भर देना है। अगला है तीन सौ अंठानवे में से एक सौ नौ घटाना है, तो यहाँ आपके दो सौ नवासी उत्तर आ जाएगा, टू एट नाइन। ठीक है, तो इस तरह से आपको घटाव के सवाल करने हैं। तीसरा है घटाव कीजिए, यहाँ भी आपको घटाव के ही करने हैं। नौ में से कितने घटाएँ कि तीन रहे तो छः घट जाएँगे, नौ में से छः के पीछे रहे तीन, छः में से कितने घटाएँ कि तीन रहे तो छः में से तीन घट जाएँगे, पीछे रहेंगे तीन, दो में से कितने घटाएँगे एक रहे तो दो में से एक घट जाएगा, पीछे रहेगा एक। इस तरह से ये आपका घटाव हो गया। दूसरा घटाव, छः में से कितने घटाएँ कि तीन रहे तो छः में से तीन घटाओ तीन रहेंगे, सात में से कितने घटाएँ कि आठ रहे। अब आपको पता है जो ऊपर वाली संख्या उससे ज़्यादा लिखी हुई है, इसका मतलब सीधी सी बात है कि ये उधार वाली यानी हासिल वाली बाकी है। तो सात की जगह यहाँ से एक उधार ले लिया, यहाँ हो गया तीन और यहाँ हो गए सत्रह, कितने हो गए भाई सत्रह हो गए। अब सत्रह में से आप घटा करके देखिए कि सत्रह में से कितने घटेंगे तो आठ रहेंगे, तो सत्रह में से आठ ही घटा दो, पीछे यहाँ के आ जाएंगे नौ आ जाएंगे, तो यहाँ आप नौ भर देंगे। सत्रह में से नौ गए, पीछे रहे आठ, और यहाँ अपने पास में कितने हैं तीन है, तीन में से एक घटा पीछे क्या रहेंगे दो, तो यहाँ आप दो भर देंगे। ऐसे ही इस बाकी को करना है, नौ में से सात गए पीछे रह गए दो, छः में से तीन गए पीछे रह गए तीन, सात में से कितने घटाएंगे तीन रहेंगे, तो चार घटा लो, तीन रह जाएंगे, ठीक है, हो जाएगी आपकी बाकी। ऐसे ही अगला है, सात में से चार घटे पीछे रह गए तीन, तीन में से एक घटा पीछे रह गए दो, चार में से कितने घटाएं पीछे तीन रहेगा तो एक घटा लो। ऐसे यहाँ एक में से कितने घटाएंगे जीरो रहे तो एक में से एक घटा लो भाई, सात में से कितने घटाएं दो रहे तो सात में से पाँच घटेंगे, छः में से तीन घटे पीछे कितने रहे तो तीन रहेंगे। इस तरह से यहाँ आपको ये वाली बाकी भी करनी है। छः में से पाँच घटे पीछे रह गया एक, पाँच में से कितने घटाएंगे तीन रहेगा तो यहाँ दो घटा लो, आठ में से तीन घटे पीछे रह गए पाँच। तो इस तरह से बहुत ही आसान सा सवाल था। अब अंतिम सवाल, इबारती सवाल कहते हैं इसको। इबारती सवाल पूछे जाएंगे आगे आपसे कार्यपत्रक में। इबारती सवाल का मतलब है जो संख्याएं दी हुई है उससे सवाल बनाना इबारती सवाल कहलाता है। जैसे सोने के फार्म हाउस में 415 बकरियां हैं, मोहित के फार्म हाउस में 242 बकरियां हैं, दोनों में किसके पास ज़्यादा बकरियां हैं और कितनी ज़्यादा है। आपको पता है सोनू के पास 415 है, मोहित के पास 242 है, तो सीधी सी बात है सोनू के पास ज़्यादा है ये तो पता चल गया, लेकिन कितनी ज़्यादा है उसके लिए क्या करेंगे, बाकी निकालेंगे। 415 में से 242 घटा दो, पीछे रही 173 बकरियाँ, तो सोनू के पास 173 बकरियां ज़्यादा है। इस तरह से आपको उत्तर देना है, सोनू के पास 173 बकरियां ज़्यादा है। ठीक है, इस तरह से घटा करके, और ये था घटाव से संबंधित कार्यपत्रक नंबर आपका 34। आगे बढ़ते हैं अगले कार्यपत्रक की ओर। कार्यपत्रक 33 और 34 के बाद आपका आकलन 2 होगा, यानी दो कार्यपत्रक के बाद ही आपकी जोड़ और घटाव आप कितना सीखे हैं उससे संबंधित आपका आकलन होने वाला है, यानी आपका एग्जाम होने वाला है कि आपने इसमें कितना सीखा है। तो चलिए शुरू करते हैं आकलन 2। ये आपको बिल्कुल निष्पक्ष बैठ करके और स्कूल में हल करना है और अपने गुरुजी से चेक भी करवाना है। इसके अलावा आप इस वीडियो को देखकर कैसे हल करना है और इसके आंसर क्या हो सकते हैं वो भी देख सकते हैं। दी गई संख्याओं को जोड़िए, तो एक और दो को जोड़ के आपने तीन लिख दिया और दो और तीन को जोड़ के पाँच लिख दिया, ये आपकी जोड़ हो गई। पाँच पाँच दस का जीरो हासिल की एक, पाँच और चार नौ और एक दस हो गई, यानी यहाँ सौ उत्तर आ जाएगा। पाँच पाँच दस का जीरो हो गया, हासिल की एक, सात एक आठ और एक हासिल वाला नौ हो गया और यहाँ दो का दो हो गया, यानी दो सौ नब्बे इसका आंसर आ जाएगा। जीरो और दो का दो हो गया, चार और सात, चार और तीन सात हो गए और एक का एक, यानी एक सौ बहत्तर इसका आंसर आ जाएगा। अगला है दी गई संख्याओं को घटाइए, तो इसका बिल्कुल आप घटाव कर सकते हैं। आठ में से जीरो गया पीछे रह गया आठ, आठ में से छः गया पीछे रह गया दो, अट्ठाईस यहाँ आंसर आएगा। तीन में से आठ नहीं घटता, यहाँ से उधार ले लेंगे, यहाँ रह गए पाँच, यहाँ हो गए तेरह, तेरह में से आठ गए पीछे रह गए पाँच और पाँच में से तीन घट गए पीछे रह गए दो, इस तरह से आंसर आ जाएगा। चार में से एक गया पीछे रहा तीन, सात में से आठ नहीं घटते, यहाँ से उधार ले लेंगे, यहाँ रह गए छः, यहाँ हो गए सत्रह, सत्रह में से आठ गए, पीछे रह गए नौ, और छः में से दो गए, पीछे रह गए चार, यहाँ चार सौ तिरानवे आपका आंसर आ जाएगा। दो में से तीन नहीं घटते हैं, यहाँ से उधार ले लेंगे, यहाँ रह गए पाँच और यहाँ हो गए बारह, बारह में से तीन गए, पीछे रह गए नौ, पाँच में से चार गए, पीछे रह गए एक, और पाँच में से दो गए, पीछे रह गए तीन, तीन सौ उन्नीस यहाँ आपका आंसर आ जाएगा। अगला है खाली बॉक्स में उचित संख्या भरनी है, तो मैंने आपको पहले ही सिखा दिया है कि किस तरह से बॉक्स खाली आए तो आप क्या कर सकते हैं, यानी इन दोनों को जोड़ने से ये आंसर आ रहा है, ठीक है। तो पचपन के अंदर कितने जोड़ें कि अस्सी आएंगे, तो आप चाहें तो अस्सी में से पचपन घटा करके भी पच्चीस ला सकते हैं, या पचपन में पच्चीस जोड़ करके आप अस्सी लिख दें। बीस के अंदर कितने जोड़ें कि तैंतीस होंगे, तो यहाँ तेरह जुड़ेंगे। दो सौ सैंतीस में कितने जुड़ें कि तीन सौ दस होंगे, तो आप इसमें से इसको घटा भी सकते हैं तो भी तिहत्तर आ जाएंगे, या दो सौ सैंतीस में तिहत्तर जोड़ करके आप तीन सौ दस कर सकते हैं। तीन सौ तेरह और सत्ताईस की जोड़ तीन सौ चालीस हो जाएगी। दो सौ दो में दो जुड़े दो सौ चार आ जाएंगे, ठीक है भाई। तो बिल्कुल बहुत ही आसान सवाल आपके बन रहे हैं। अगला है चौथा, हल कीजिए। आपको दिख रहा है चार, चार के अंदर कितने जोड़े कि दो आए, तो आपको पता है दो का मतलब है चार से ज़्यादा है तो बारह है, बारह का मतलब है चार में आठ जुड़ेंगे, आठ जुड़ गए, बारह का दो हासिल की एक लग गई, और एक हासिल और चार जुड़ करके पाँच होते हैं, तो अब कितने जुड़े कि जीरो हो जाए, मतलब दस हुए हैं तो यहाँ पाँच हो जाएंगे, तो पाँच एक हासिल छः और चार दस का जीरो, यहाँ भी हासिल की एक लग गई, एक और पाँच छः हो गई, और यहाँ नीचे आठ लिखा हुआ है तो यहाँ कोष्टक में दो आ जाएगा। इस तरह से आपकी ये जोड़ हो जाएगी। इस तरह की जोड़े करने भी आपको सीखनी है। तीन और चार हो गए सात, सात में कितने जुड़े कि नौ हो जाए तो दो जोड़ के नौ लिख सकते हैं आप। यहाँ पर एक लिखेंगे तो यहाँ आठ हो जाएंगे, कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। आप यहाँ कुछ भी ऊपर लिखेंगे उसके हिसाब से यहाँ बनेगी। सात में कितने जोड़े कि नौ हो जाए तो यहाँ दो जोड़ के नौ लिख सकते हैं। यदि आपने यहाँ पर ज़्यादा जोड़ दिया है, मान लो मान लो आपने यहाँ पाँच लिख दिया है तो सात पाँच बारह के यहाँ दो लिख देंगे, हासिल की एक हो जाएगी, सात और एक आठ तो यहाँ एक ही आएगा। इस तरह से ये जोड़ आपके ऊपर खुले एंड है, फ्री एंड हो आप कि किस तरह से आप इसको करते हैं, ठीक है। अगला नौ में कितने जुड़े कि नीचे आ जाए यहाँ पर, तो नौ में जीरो जोड़ करके नौ भी लिख सकते हैं आप, या नौ में पाँच जोड़ करके चौदह का चौका हासिल की एक भी लिख सकते हैं, वो आपकी इच्छा है, ठीक है। तो मैंने यहाँ नौ में जीरो जोड़ दिया, यहाँ लिख दिया नौ, दो में चार जोड़ दिया, यहाँ लिख दिया छः, और तीन और एक चार है ही। एक में एक घटाव करना, एक में एक गया पीछे रहा जीरो, एक में से दो नहीं जाते यहाँ से उधार लेंगे, यहाँ हो गया सात, यहाँ हो गया ग्यारह, ग्यारह में से दो गया पीछे आ गया नौ, सात में से यहाँ एक घटा दो पीछे छः आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ कोष्टक में एक आ जाएगा। इस तरह से आपका आसानी सवाल हो गया। अब ये है इबारती सवाल। पांचवा है, रितु के पास नौ सौ रुपये है, उसमें से उसने तीन सौ पैंतालीस रुपये अपने दोस्त को दे दिए, बताइए रितु के पास कितने रुपए बचे। जैसे ही बचे आए कि बचे शेष क्या रहे, तो मतलब आपको समझ जाना है बाकी या घटाव है। तो नौ सौ में से तीन सौ पैंतालीस को घटाना है, पाँच सौ पचपन आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है, पाँच सौ पचपन रुपये बचेंगे। दूसरा है, सुमन हर सुबह तीन सौ मीटर और शाम को चार सौ मीटर चलती है, बताइए एक दिन वो कितने मीटर चलती है। तो ये जोड़ है, क्या है भाई, जोड़ है, तो तीन सौ और चार सौ चालीस को आप जोड़ देंगे, आंसर आपका आ जाएगा सात सौ चालीस मीटर। कितना भाई, सुबह शाम वो सात सौ चालीस मीटर चलती है। अगला है, दी गई संख्याओं की जोड़ का इबारती प्रश्न बनाइए। ये मैंने कहा था ना आपको प्रश्न कैसे बनाना है। देखिए यहाँ दो सौ तीस और दो सौ दिया हुआ है, तो इसकी जोड़ करके आपको नहीं लिखनी है, क्या करना है, इसका आपको प्रश्न बनाना है, सवाल बनाना है। तो जैसे मैंने बनाया राम के बगीचे में आम के 230 पेड़, नींबू के 200 पेड़ है, बताइए राम के बगीचे में कुल कितने पेड़ है। ये हो गया जोड़ का इबारती सवाल। आप इसकी जगह कुछ और भी लिख सकते हैं, आप ये भी लिख सकते हैं राधा के पास 230 बकरियां और राम के पास 200 भेड़ें हैं, बताइए दोनों के पास कुल कितने पशु है। इस तरह से भी बना सकते हैं। तो ये आपका इबारती सवाल हो जाएगा। ऐसे ही दी गई संख्याओं से घटाव का इबारती प्रश्न बनाना भी आप सीख सकते हैं। जैसे 560 और 500 335 लिखा है, तो मैंने लिखा राजकीय उच्च प्राथमिक विद्यालय दूदासर में 560 बच्चे हैं, उसमें से 335 छात्र है, तो छात्राओं की संख्या कितनी है। तो आपको छात्राओं की संख्या बतानी है, तो 560 में से 335 घटाएंगे तो आंसर भी आपका 225 आ जाएगा। और इस तरह से घटाव के सवाल बनते हैं। इसकी जगह आप दूसरा सवाल भी कोई लिख सकते हैं। आप ये भी बना सकते हैं कि मेरे पास 560 रुपये हैं, उसमें से मैंने 335 रुपये का सामान खरीद लिया, बताइए मेरे पास कितने रुपए शेष बचे। तो इस तरह से भी घटाव का सवाल बन सकता है। तो ये आपका हो जाएगा आकलन 2। और इसको यदि आप इस तरह से सही ढंग से कर लेते हैं तो आपको यहाँ पर गुरुजी देंगे गुड वर्क, यानी बहुत ही बेस्ट, बहुत ही मोस्ट वैल्यूबल आपको यहाँ थंबनेल मिलने वाला है और यहाँ पर गुरुजी आपके हस्ताक्षर कर देंगे। तो इस तरह से ये थे कार्यपत्रक नंबर 33, 34 और उसके बाद आपका आंकलन कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। अच्छा लगा तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएं। आपको ऐसे ही लेटेस्ट और बहुत ही हेल्पफुल वीडियोज मिलते रहते हैं। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।